हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्नेह Sneha Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए khaman dhokla की रेसिपी लेके आई हूँ। ये khaman dhokla थोड़ा डिफरेंट है, तो इसलिए आप लोग ये वीडियो फुल देखिएगा। इसे आप चाहे तो सुबह के नाश्ते के साथ खा सकते हैं या दोपहर के चाय के साथ, बहुत टेस्टी लगता है, तो आप लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन क्लिक करना भी ना भूलें ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। चलिए अब देर ना करते हुए हम बनाते khaman dhokla. सबसे पहले हम सीवर रख देंगे। इसमें हम एक कप बेसन का डालेंगे। इसे हमें छानना है ताकि कोई भी इम्प्योरिटीज़ ना रहे, तो इसे आप अच्छी तरह से छान लीजिए। ये देखिए, इस तरह से छान लीजिए। अब इसमें हम एक कप पानी का डालेंगे, लेकिन पहले आधा डालेंगे फिर आधा डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर पतला हो जाता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। Khaman dhokla सबको पसंद आता है, चाहे बच्चे हो या बड़े, और ये नाश्ते में तो बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक का डाल देंगे, आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। ढाई चम्मच चीनी के डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि चीनी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच तेल के डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम नींबू का रस नहीं डालेंगे, इसमें हम एक चौथाई चम्मच सिट्रिक एसिड का डालेंगे, इससे भी अच्छा टेस्ट आता है। इसे अब अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। इस तरह का एक केक टिन ले लीजिए और इसमें हम घी लगा देंगे। आप चाहें तो थाली भी ले सकते हैं। अब इसे 10 मिनट हो चुके हैं रेस्ट करके। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच इनो का डाल देंगे। आप चाहें तो एक पैकेट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए और इसे फटाफट हम मिक्स करेंगे। अब आप देखिए बैटर कितना फ्लफ़ी हो गया है। इनो डालने से ये फूल गया है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम बैटर को इस टिन में डाल देंगे, सारा निकाल देंगे। आप चाहें तो सोडा भी डाल सकते हैं, मैंने इनो डाला है, उससे भी ये अच्छे से फूल जाता है। अब इसे टैप कर देंगे ताकि कोई एयर बबल ना रहे। मैंने स्टीमर को गर्म रख दिया था, इसमें मैंने ये स्टैंड भी रख दिया था। अब हम टिन को रख देंगे इसके सेंटर में और इसे हम ढक कर 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसी तरह ढक कर इसे पकने देंगे। अब आप देखिए 15 मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। ये देखिए ढोकला अच्छे से पक चुका है। आपको छुरी डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए दोनों तरफ साफ निकली है। गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम तड़का तैयार कर लेते हैं। एक पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल का डाल देंगे, तेल को गर्म होने देंगे। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच राई का डाल देंगे, इसे चटकने देंगे। फ्लेम को हम लो रखेंगे। अब इसमें हम थोड़े से कड़ी पत्ते डाल देंगे। दो हरी मिर्च इसे मैंने स्लाइड कर दिया है, बीच में से काट लिया है।
इसे भी हम भून लेंगे। अब इसमें हम आधा कप पानी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच चीनी के डालेंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसे थोड़ा सा पकने देंगे अच्छे से। सिर्फ हमें एक दो मिनट के लिए ही इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं। अब इसमें हम हरा धनिया बारीक काटा हुआ डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर देंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। ढोकला ठंडा हो गया, इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। अब हम इसे काट लेते हैं। आपको जो साइज़ का पीस रखना होगा उस साइज़ का काट लीजिए। इस तरह से हम इसे काट लेंगे। आपने देखा ये झटपट से khaman dhokla बन गया और काटने पे आप देख रहे हैं कितना स्पॉन्जी बना है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसके ऊपर हमने जो तड़का तैयार किया था वो डाल देंगे। ये पानी का तड़का इसलिए डालते हैं, इससे ये सॉफ्ट रहता है, स्पॉन्जी रहता है, गले में लगता भी नहीं है, इसलिए इसका तड़का पानी में बनाया जाता है।
तो
ये लीजिए आपका khaman dhokla तैयार है। आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। ये देखिए चारों तरफ से फूल चुका है और कितना स्पॉन्जी बना है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ और सोशल मीडिया पर।
मेरे
चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.